Everyone, welcome to my channel. तो फिर से स्वागत है आपका मेरे चैनल में। हम करने जा रहे हैं NCERT solution class six का maths exercise nine data handling, जो कि पेज नंबर 188 और 189 पर आपके दिया हुआ। इसके पहले हमने क्या डू दिस किया था, जिसमें हमें क्या करना था, खुद से अज्यूम करके नंबर लगाने थे और हमें एक टेलीमार्क्स बनाना था। तो टेलीमार्क्स हमने देखा, फिर हमने एकता द्वारा बनाई गई जो शूज़ की लिस्ट थी, कितने पैर वाले, वो सब हमने इस तरह से बहुत सारे क्वेश्चन को पीछे हमने सोल्व किया। तो हमने इस तरह से पीछे डू दिस, टेलीमार्क्स बहुत कुछ जान लिया। टेलीमार्क्स में अगर फाइव लाइन खींचना तो कैसे करना है, one two three four then five. Twenty बनाने अगर किसी ने बोला तो one two three four five, one two three four five, one two three four five one, तो ये बन गया आपका twenty. Five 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 हो गया ट्वेंटी। तो इस तरह से हम बनाएंगे टेलीमार्क्स। अगर किसी ने बनाने कहा तो इस तरह से बनेगा, ठीक है। टेलीमार्क्स से हमारी जो होती है काउंटिंग आसान हो जाती है, इसलिए देखिए हम फाइव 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 करके तुरंत लिख सकते हैं कि ट्वेंटी है। तो ये काउंटिंग को आसान बनाने के लिए टेलीमार्क्स का तरीका हमेशा यूज़ किया जाता है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं। पिक्टोग्राफ पेज नंबर 188 पे सबसे नीचे दिया हुआ आपके बुक में। तो देखिए पिक्टोग्राफ में क्वेश्चन क्या दिया हुआ है। A cupboard has a five compartment, in each compartment a row of a books in arrange is arrange. यानी कि एक कबर्ड है, यानी अलमारी है, उसमें पांच कंपार्टमेंट है, यानी पांच ऐसे ऐसे करके रेक बने हुए, यानी सेल्फ बना हुआ है पांच। जैसे मान लीजिए ये आपका कबर्ड हुआ, कबर्ड में one two three four, one two three four five cupboard में आपके सेल्फ हैं। तो ये आपके पांच सेल्फ हो गए कबर्ड के। तो यही कह रहा है अरेंज किया हुआ है, क्या बुक अरेंज किया हुआ है सारे में, ठीक है, सारे सेल्फ में बुक अरेंज करके रखे, जो कि यहाँ पे आपका डायग्राम बुक में भी बना और यहाँ भी बना। सबसे पहली बात पिक्टोग्राफ का मतलब क्या होता है? पिक्टोग्राफ का मतलब होता है पिक्चर देख के काउंट करना, पिक्चर देख के आंसर देना, पिक्चर देख के एज्यूम करना कि पिक्चर कहना क्या चाहता है। पिक्टोग्राफ का मतलब, तो पिक्टोग्राफ का मतलब ये क्वेश्चन ख़त्म होते होते आपको पिक्टोग्राफ बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो पिक्टोग्राफ का मतलब होता है पिक्चर देख के अज्यूम करना। बच्चे class में आपने देखा होगा कि ऐसे ऐसे किसी ने पाँच छः स्टार बना दिया और बच्चों से पूछा गया कितने स्टार है, बच्चे तुरंत बताएंगे one two three four, four star से। तो कैसे हमने क्या डिसाइड, क्योंकि हमने इस पिक्चर को देखा और काउंट किया और बता दिया कि यहाँ पे चार स्टार है। यहाँ पे हमने दो तीन चार पाँच सर्कल बनाए, बच्चों से पूछा, बच्चों ने तुरंत बता दिया फाइव सर्कल है। पिक्चर देख के हम बता रहे हैं कि ये कितना है काउंट करके, तो इसी को हम कहते हैं पिक्टोग्राफ। लेकिन ये थोड़ा इतना आसान तो होगा नहीं, क्योंकि ये क्लास सिक्स का है, बच्चे class का तो है नहीं, थोड़ा सा तो हार्ड होगा, पर हार्ड कुछ नहीं है, बस आपके समझने के ऊपर है। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे हमारे लिए पिक्टोग्राफ भी आसान हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे जो कबर्ड, ये जो सॉरी बना हुआ है हमारा, जो यहाँ रो बना रखा है, तो यहाँ पहले मैं रो दिया है, रोज़ दिया है, नंबर ऑफ बुक दिया है, और यहाँ पे एक चीज़ दिया है, एक बुक बना दिया और वन बुक लिख दिया है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ भी वन बुक, यानी कि आप इसे क्या बोलते हैं उसको हम समझें, इसे हम देखें कि यहाँ पे जो दिखा रहा है इसका मतलब क्या यही है। हाँ, जैसे कि ये भी हो सकता है कि आपको एग्ज़ाम में एक ऐसे बुक बना दे और यहाँ पे लिख दे टेन बुक, यानी कि एक बुक का मतलब कि यहाँ पे इसके ऊपर दस बुक रखे हुए हैं, ऐसे ऐसे करके, एक के ऊपर एक, एक बंडल है टेन बुक की, पर ये एक बंडल में दिखा रहा है पर इसके अंदर दस बुक है, ये भी हो सकता है। तो उस टाइम जो आपकी काउंटिंग होगी ना थोड़ी सी चेंज हो जाएगी, यानी कि अगर मान लीजिए ये वन के बजाय यहाँ पे ये मान लीजिए हमने फोर ही मान लिया, फोर मान लिया, तो ये हम यहाँ पे फोर है, यानी फोर के ऊपर फोर बुक्स है, तो फोर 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 यानी ये सिक्सटीन बुक हो जाएंगे। पर ऐसा यहाँ पे इन्होंने नहीं किया, यहाँ पे इन्होंने दिखा रखा है कि ये एक्चुअली में क्या है, ये वन बुक है, यानी एक अगर ये दिख रहा है आपको तो ये एक ही बुक माना जाएगा, ये एक ही माना जाएगा। तो हमको सबसे मेन चीज़ यहाँ पे देखना होगा, जब भी क्वेश्चन आएगा पिक्टोग्राफ का तो हम यहाँ पे जाके देखेंगे कि ये कितना कह रहा है, यानी एक जो जैसा सेम दिख रहा है वो कितना क्वांटिटी, उसकी एक ही क्वांटिटी है क्या, उसके अंदर बंडल तो नहीं बने हुए हैं। तो इस चीज़ को आपको देखना है। लेकिन यहाँ पे एक कह रहा है, यानी कि एक का मतलब एक है, तो वन टू थ्री फोर, यानी कि यहाँ पे टोटल कितनी बुक्स है, चार बुक्स है। सेकेंड रो में आते हैं one two three four five, यानी कि यहाँ पे टोटल पांच बुक हैं। थर्ड रो में आते हैं तो वन टू, यानी कि यहाँ सिर्फ दो बुक हैं, दो। फिर रो फोर में आएंगे one two three four five six seven eight. आपकी उस बुक में एट दिया था लेकिन मेरे से नाइन बन गया, चलिए इसको इरेज कर देते, बुक में एट ही दिया हुआ है। तो यहाँ यहाँ पे आपके टोटल एट बुक्स हैं। फिर तो यहाँ नाइन था लेकिन एट है, कोई बात नाइन भी होगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पे वन टू थ्री, यानी कि यहाँ पे थ्री बुक्स हैं। तो हमने इस तरह से टोटल कर लिया। तो अब इसके साथ कुछ क्वेश्चंस दिए, तो ये हमारा देखिए पिक्टोग्राफ जो है आसान हो गया सॉल्व करना। हम थोड़ा क्वेश्चन देखेंगे तो और आसान हो जाएगा। तो पिक्टोग्राफ का मतलब क्या होता है, यही होता है, पिक्चर देखना है, पिक्चर देख के हमें बताना है यहाँ पे कितने हैं, क्लियर। और इस चीज़ पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है क्योंकि ये इम्पॉर्टेंट है, ये नहीं देखेंगे तो ये गलत हो सकता है। अपनी इसको ध्यान न दिया, बाकी इसको कर दिया, आपको एक ही दिख रहा हो लेकिन यहाँ पे टेन दे दिया गया हो तो आपका गलत हो जाएगा ना, फिर इस चीज़ पे ध्यान देना है। ओके, चलिए क्वेश्चन जो थोड़ा दिया एटी नाइन पे, वन एटी नाइन पे, उसको सॉल्व करते हैं। देखिए तो क्वेश्चन क्या दिया, एक पहला देखिए, which row has the greatest number of books, यानी कि जो यहाँ पे रो है उसमें ग्रेटेस्ट का मतलब क्या होता है, ज़्यादा। ग्रेटेस्ट का मतलब क्या होता है, ज़्यादा। यहाँ पे तो मीनिंग इस ग्रेटेस्ट की यही है कि यहाँ पे किस रो में सबसे ज़्यादा किताबें हैं, तो सबसे ज़्यादा किताबें किस रो में है, रो फोर में। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं रो, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं रो फोर। नीचे आते हैं, which row has the least number of, least का मतलब सबसे कम, सबसे कम किस में है, वन टू है। सब हमें पता चल रहा है देखने की ये ज़्यादा है कम है, यहाँ पे दो है यानी कि रो थ्री में कम बुक है, तो यहाँ पे लिख दीजिए रो थ्री। अब क्या पूछ रहा है, is there any row which does not have a book. अब बोल रहा है कि क्या यहाँ पे ऐसा कोई रो है जिसमें एक भी किताब नहीं है, is there, क्या ऐसा कोई है रो जिसमें एक भी बुक नहीं, हमें तो सारे रो फिल दिख रहे हैं यानी सारे रो भरे हुए हैं, इसका मतलब ऐसा कोई रो नहीं जो खाली हो। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, नो इज देयर नॉट, मतलब कोई भी ऐसा रो नहीं है जो खाली है, तो हम नो लिख दिया, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जो ये क्वेश्चन था ख़त्म। आगे और ये डेफिनेशन भी दिया हुआ है पिक्टोग्राफ का, वो भी जान लेंगे। ओके, देखिए क्या दिया है, you can answer this question by just studying the diagram. कहने का मतलब ये है कि आप किसी भी क्वेश्चन का आंसर बस डायग्राम को पढ़ के दे देते हो। जैसे कि मैंने आपको एग्जांपल भी बताया कि अगर हम किसी फ़ोटो को देखते हैं तो हम उस फ़ोटो से अज्यूम कर सकते हैं, अगर फ़ोटो में कुछ दिखा रहा हो तो आप क्या करते हो, अज्यूम करके पता कर लेते हो कि हाँ मतलब ये फ़ोटोग्राफ में ये कह रहा है कि ये ये ये। मान लीजिए यहाँ पे कोई गार्डनर हो, यहाँ पे पौधों में पानी डाल रहा हो, तो आप देख के बता सकते हो ना कि अरे ये तो पानी डाल रहा है। तो इस तरह से हम क्या अज्यूम कर लेते हैं कि गार्डनर जो है पानी डाल रहा है, हम सिर्फ फ़ोटो देख के ही बता देते हैं, बच्चे भी बता देते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे कह रहा है कि हमें क्या है, हम स्टडी कर लेते हैं डायग्राम को देख के। सिंपल सी बात है, the picture visu-, visually helps you to understand the data. Picture की जो हम विजुअल मतलब पिक्चर देख के हम डाटा को अंडरस्टैंड कर लेते हैं कि यहाँ पे क्या डाटा होगा। क्लियर हो गया। इट इज़ द पिक्टोग्राफ. तो इसे ही हम क्या कहते हैं, पिक्टोग्राफ कहते हैं। किसी भी चित्र को देखकर अगर हम उसे समझ ले रहे हैं तो वही हमारा क्या कहलाता है, पिक्टोग्राफ कहलाता है।
अब जैसे मान लीजिए कोई ऐसे चित्र बना हो कि बहुत सारे ऐसे आपको आगे मिलेंगे। काफ़ी क्या होता है, हम कोई पेपर पढ़ते हैं या फिर कोई मैगज़ीन पढ़ पढ़ रहे होते हैं या फिर कुछ हम बाहर आर्टिकल्स देखते हैं, तो उस आर्टिकल्स में अगर कोई हम पढ़ने नहीं जाते, हम देख लेंगे कि किसी लड़की ने ज्वेलरी पहन रखा है तो हम बता सकते हैं कि हाँ ये ज्वेलरी का ब्रेक करने जा रही है, तो हम इस पिक्चर को देख के बता रहे हैं। या फिर आप देखोगे स्टोरी बुक्स में क्या होता है, स्टोरी दे देता है और वहाँ पर छोड़ देता है, बोलता है इस स्टोरी को आप खुद से बनाओ, पिक्चर देख के बनाओ। तो हम स्टोरी बनाने लगते हैं ना कि ये एक शिकारी हो सकता है, ये इसका शिकार करने जा रहा है, ये इसे मार देगा। हम क्या करते हैं, पिक्चर को देखें तो हमारे मन में वो विजुअल चलने लगता है कि ये ये स्टोरी हो सकता है। तो हम क्या चीज़ कर रहे हैं, हम बस एक पिक्चर को देख के हम स्टोरी बना रहे हैं, तो इसे ही हम पिक्टोग्राफ कहते हैं। पिक्टो मतलब पिक मतलब पिक्चर होगा, उससे ग्राफ बना रहे हैं, पिक्टोग्राफ। समझ में आ गया आपको? क्लियर शब्दों में यही कहा जा सकता है। तो इसी का डेफिनेशन देखिए जस्ट नीचे दिया हुआ है, वेरी इंपॉर्टेंट है, एमसीक्यू में इस टाइप के क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं। A pictograph represents data through picture. Pictograph जो होता है वो डाटा को रिप्रेजेंट कैसे करता है? पिक्चर के द्वारा, जो मैंने आपको बोला, या फिर ऑब्जेक्ट के द्वारा, किसी चीज़ के द्वारा करेगा। कह देगा यहाँ पे पेन है, यहाँ पे पेन है, तो ब्लैक पेन कितने, ब्लू पेन कितने, तो अब देख के बता सकते हो एक ब्लैक है एक ब्लू है। तो पिक्चर या ऑब्जेक्ट के द्वारा आपको इस डाटा को थ्रो किया जाता है। It helps answer the question on the data at a glance. तो हम इसकी मदद से हम क्या करते हैं, क्वेश्चन के आंसर का जवाब दे देते हैं। सो इस तरह से ये हो गया। तो यहाँ पे एक चीज़ आप देखो, अगर ये एमसीक्यू में आएगा तो किस तरह से आएगा। हमने इसे इरेज कर दिया, मान लो इसे हमने इरेज करके यहाँ पे एक डैश बना दिया और हमने पूछा अब dash represent data through picture of object. बस यहाँ तक मान लीजिए यही आपका हो जाएगा पिक्टोग्राफ का डेफिनेशन। ये नहीं, बस ये इतना हो जाएगा। फिर हम क्या भरेंगे, पिक्टोग्राफ। जो मैंने इरेज किया उसी चीज़ को यहाँ पे फिल कर दिया। तो a pictograph represents data through picture object. हो सकता है कि एक नंबर के एमसीक्यू में इस टाइप के क्वेश्चन आ जाए। तो it helps answer and the question at the data of glance. तो इसी के साथ आज का हमारा जो टॉपिक था पिक्टोग्राफ वो ख़त्म होता है। फिर और भी बहुत सारे यहाँ पे इंटरप्रिटेशन ऑफ पिक्टोग्राफ ये सब है, हम देखेंगे आगे नेक्स्ट वीडियो में। इसी के साथ हम फिर मिलेंगे आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो कोई डाउट हो तो क्लियर कर सकते हो कमेंट सेक्शन पे कमेंट छोड़ के। तो प्लीज़ सपोर्ट करें चैनल को और शेयर करें और लाइक करें और वीडियो को फुल वॉच करें। Bye bye and thank you.